हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहेंगे, जो भी भाई बहन हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे दी गई घंटी को भी दबा दें। आज हम बनाएंगे शादी ब्याह में बनने वाली आलू छोला की बहुत ही चटपटी सब्ज़ी और इसको हमने बहुत ही कम मसालों के साथ बनाया है और जिसकी सारी तैयारी हमने पहले ही कर रखी है। तो चलिए हम आलू छोला की सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने चने को उबाल लिया है। इसमें मैंने डाला था नमक और तीन चार आलूओं को सात आठ सीटी आने तक उबाल लिया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी चीज़ें अच्छे से उबली हुई हैं। अब ग्रेवी के लिए हम यहाँ पे लेंगे लहसुन की कलियाँ, थोड़ी सी अदरक, हरी मिर्च। हरी मिर्च आप तीखा अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, और चार मीडियम साइज़ के प्याज और पाँच छः लौंग, सात आठ काली मिर्च और थोड़ा सा जीरा। इन सभी चीज़ों को इकट्ठा ले लिया है हमने। अब इन सभी चीज़ों का हम एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं पेस्ट बनकर रेडी है। अब लेंगे कटे हुए टमाटर। ये दो मीडियम साइज़ का कटा हुआ टमाटर है और उसके साथ ही हमने लिया है CholaMasala और एक तेज़पत्ता। इसके साथ ही कुछ रेगुलर मसाले भी रहेंगे। तो बढ़ते हैं आगे की ओर। कढ़ाई में तेल गरम हो चुका है। उसमें हमने डाला है जीरा, तेज़पत्ता और एक कटी हुई प्याज को। यहाँ पे आप देख सकते हैं उसे हमने भून लिया है। अब डालेंगे जो हमने पेस्ट तैयार करके रखा था, प्याज, अदरक, लहसुन, इन सभी चीज़ों का। इसको भी डाल के और अच्छी तरीके से पका लेंगे। यहाँ पे पेस्ट हमारा आधे से ज़्यादा पक चुका है। अब सूखे मसाले ऐड करेंगे। पहले डालेंगे हल्दी पाउडर, इससे कलर काफ़ी अच्छा आता है। अगर आप हल्दी नहीं डालना चाहते हैं तो आप हल्दी ना डालें, लेकिन शादी ब्याह में जो हमें छोला मिलता है उसमें हल्दी पड़ी होती है, इससे कलर काफ़ी अच्छा आता है। आप डालेंगे धनिया दो चम्मच और इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद हमने डाला है CholaMasala, आधा पैकेट है ये, और इसके ऊपर से हम डालेंगे पानी आधा गिलास और मसालों को अब तेल छोड़ने तक अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाला तेल अच्छे से पक चुका है, तेल छोड़ रहा है किनारों से। अब हम डालेंगे कटे हुए टमाटर।
और टमाटर के गलने तक मसाले को हम पका लेंगे अच्छी तरीके से। यहाँ पे हमने कटे हुए टमाटर का इस्तेमाल किया है। आप अगर चाहें तो यहाँ पे टमाटर की प्यूरी भी डाल सकते हैं। टमाटर अच्छी तरीके से गल चुका है। अब डालेंगे उबले हुए आलूओं को और इसको हाथ से तोड़कर डालेंगे, बिल्कुल इसी तरीके से जैसे आप देख रहे हैं। अब इसको अच्छी तरीके से एक दो मिनट तक भून लेंगे। इसे भूनते हुए लगभग एक से डेढ़ मिनट हो चुका है। अब डालेंगे उबले हुए चने को और उबले हुए चने का पानी हमने फेंका नहीं था, डायरेक्ट पानी सहित हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी हम इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ही डालेंगे क्योंकि सब्ज़ी पकने के बाद गाढ़ी हो जाती है। अब डालेंगे आवश्यकता अनुसार नमक। नमक हमने पहले भी डाला था चने में, इसलिए नमक थोड़ा ध्यान से ही डालेंगे और इसको ढक कर 10 से 15 मिनट तक पकाएंगे। मिलते हैं 15 मिनट बाद। 15 मिनट हो चुके हैं, सब्ज़ी को चेक कर लेते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं सब्ज़ी अच्छी तरीके से पक चुकी है और किनारों से तेल भी एकदम अलग हो चुका है। सब्ज़ी को अगर टाइम देकर पकाएंगे तो सब्ज़ी काफ़ी स्वादिष्ट बनेगी। अब ऊपर से डालेंगे कटी हुई धनिया की पत्ती और ये हमारी शादी ब्याह में मिलने वाली आलू छोला की सब्ज़ी बनकर तैयार है। बेहद ही स्वादिष्ट बनी हुई है। अब इसको एक सर्विंग बाउल में सर्व कर लेंगे। आलू छोला की इस रेसिपी को हमने बहुत ही कम मसालों के साथ बनाया है और आप इसको अपने घर में छोटे-मोटे फंक्शन में बना सकते हैं, कभी भी बनाकर खा सकते हैं। इसको ऊपर से हमने डाला है धनिया की पत्ती और कटी हुई प्याज को, ताकि ये देखने में अच्छा लगे। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नीचे दी गई घंटी को भी दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो आप आसानी से देख पाएँ। Thank you, thanks for watching.